दू एकर ये डामबर रोड को लखके है सामने ये मौंटन वैली व्यू है बहुत अच्छा विजवरस्त व्यू है इदर पूरा मौंटन वैली का व्यू है और भाजू में ये बड़ा एक फामाउस है अंदर शंकर भगवान का मंदीर है ये जो ज़ाड है ये ज़ाड से लेक ये वाला ज़ाड ये जगा का फ्रेंट है ये पूरा अंदर आप देखिए पूरी डेबल लेंड जगा है ये पूरी और पूरी मिट्टी है अंदर मौहा के ज़ाड भी है अब ये दस-20 साल वाला ये ज़ाड है बड़ा आपको अगर ट्री हाउस बनाना तो उसके लिए ब ये ज़ाड देखके आपको समझ में आ जाया रहेगा कि ये जगा चेंदर पानी कितना है ये पूरी टेबल लेंड जगा है पूरी लाल मिट्टी में देख सकता आप इदर लाल मिट्टी है ये सामने ये जो पेड़े वाइट कलर इधर तक ये दो एकर जगा है बहुत खू पूरी टेबल लेंड जगा है पूरी सबसे जगाता खूब शूरती ये पेड़े अंदर सामने ये फामाउस अंदर शंकर भगवान का मंदीर है और सबसे बड़ा इसका यूएस पी एक ही है कि नेशनल हावे से एक किलोमेटर मौंटन मैली व्यू बहुत मस्त व्यू है साम अंदर टोटल नौ एकड उसमें से दो एकड दे रहे अपने को गनो एकड चाहिए तो आपनो एकड के लिए भी बात कर सकते है फिला लग चोटा पार्सल चाहिए तो ये अच्छा है मौंटन वेली व्यू के साथ में जगा पूरी टेबल लेंड जगा है और दूसरा जगा का खासियत यह है कि पत्तर नहीं है अंदर पूरी मिठ्टी वाली जगा पूरी मिठ्टी है आपको अंदाजा आ जाएगा ये सामने मिठ्टी वाली जगा सामने देखो फामोस में कितने जबदस्त पेर और पानी भी रोड की तरफ आपी जा रहे है आपन ये सामने ये देखे जगा के इदर सामने मंदीर है ये शंकर भगवान का पसनल इनों ने बनाया हुआ फामाउस के अंदर ही बहुत अच्ची जगा है गूगल पिन भी मैसेज के अंदर ही है तो जगा का यूएस पी बता देता हूँ नेशनल आवेस एक किलोमेटर रोड फामाउस के बाजू में सामने सौरी बाजू में मंदीर पोजिटिव एनरजी के लिए और दूसरी बात मौंटन वेली व्यू थैंक यू